हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो यॉर हेल्थ डॉक्टर में आपका एक बार फिर से इस स्वागत है दोस्तो जरूरत से ज़्यादा कैल्सियम भी दे सकता है आपको ये पांच गंभीर समस्याई आईए जानते हैं कैल्सियम हमारे लिए बहुत जरूरी है इसकी कमी से धड्डिया कमजोर हो सकती और दातों और नाखोनों का विकास भी प्रभावित होता है यह सब तो आप में से कई लोग जानते होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि कैल्सियम के अत्यधिक मात्रवी आपके लिए हानिकारग हो सकती है लेकिन यह सच है जानिये कैल्सियम की अधिकता से होने वाले यह 5 नुक्सान दोस्तों पहला रक्ट में केलसियम की अधिक्ता आपको केलसेमिया नामक बीमारी का शिकार बना सकती है इस इस्तिथी में पैरा थाराइड्स नामक ग्रंती परभावित होती है और इसके क्रियावन में समस्या पैदा हो सकती है दूसरा केलसियम की अधिक मात्रा शरीर में फास्वेट के साथ मिलकर एक केमिकल का निर्मार करता है जो हड्यों को अत्यदी कठोर बनाकर भुरुबुरा कर देता है जो असानी से तूट सकती है इसके अलावा हड्यों में जुखाव भी हो सकता है तीसरा शरीर की आवेशक्ता से अधिक केलसियम का उपभूग कई बार शरीर में तेजी से मेगनेश्म की कमी पैदा कर देता है जो आपकी हड्यों के अलावा सेहत के लिहास से भी बहुत खतरनाक है चौथा केलसियम के अफशोषण के लिए विटामिन डी बेहताविशक माना जाता है अगर आप केलसियम के साथ प्रयाप मात्रा में विटामिन डी नहीं ले रहे तो ये आपकी हड्यों के लिए बिल्कुल भी फायदे मन नहीं है और फ्रेक्चर के आपकारण बन सकता है पांचमा आप इस सकता से अधिक केलसियम शिर्फ आपकी हड्यों को ही नहीं प्रवावित करता बल्कि ये किडिनी में स्टोन पैदा करने में भी सहायक होता है इसके अलावा ब्रेन डैमेज के लिए भी जिम्मिदार होता है तो दोस्तो यदि आप भी जरूरस से ज्यादा केलसियम इस्तमाल करते हैं ये ले रही हैं तो आप डॉक्टर से चेक अप कराकर इसकी मात्रा को संतुलित करें नहीं तो आपको ये पांच गंभीर समस्या हो सकती है तो हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफी पस नहीं नहींदो के तो हमें आपको स्यिनले नहीं कामी कि आपको कर तो आपको काती हुआ उन्हीं गररा के लित शॉने ग zijn वण感じ है उते हैं झानकार को का भीनिदित कॉन में अईर्च झाल झाल